OpenCourse में आपका स्वागत है। आज का हमारा टॉपिक है कंजंक्शंस। आज हम देखेंगे कंजंक्शंस क्या होते हैं और वो क्या काम करते हैं। फिर हम देखेंगे तीन तीन इसके ब्रॉड कैटेगरी कंजंक्शंस की, जैसे कि coordinating conjunctions, correlative conjunctions और सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शंस। फिर हम देखेंगे क्लॉज क्या होते हैं और दो या तीन क्लॉज मिला के हम किस किस तरह से compound सेंटेंस बना सकते हैं। और लास्ट में हम देखेंगे कि हम किस तरह से आइडेंटिफाई करेंगे कि कोई वर्ड जो है वो एज अ कंजंक्शन काम कर रहा है या फिर एज अ preposition काम कर रहा है। तो शुरू करते हैं हमारे पहले टॉपिक डेफिनेशन से। कंजंक्शन क्या होते हैं? दे कनेक्ट वर्ड्स और group of words and show how the words are related. तो पहली चीज वो कनेक्ट करते हैं। किसे कनेक्ट करते हैं? वर्ड्स को कनेक्ट करते हैं या फिर ग्रुप ऑफ वर्ड्स को कनेक्ट करते हैं। और क्या शो करते हैं? रिलेशन शो करते हैं। तो दो चीजें हैं, मेन काम है उनका कनेक्ट करने का, ठीक है, वर्ड टू वर्ड या group of words to group of words. इस तरह से ये कनेक्ट करने का काम करते हैं हमारे कंजंक्शंस। कुछ एग्जाम्पल हम यहाँ देखते हैं कि किसे किसे कनेक्ट करते हैं वो। तो यहाँ पर है I gave him time and money. यहाँ पर वो नाउन और नाउन को कंबाइन कर रहे हैं। सबसे पहले हम ढूंढेंगे यहाँ पर कंजंक्शन कौन सा है, तो एंड हमारा कंजंक्शन है, और किसे वो जोड़ रहे हैं, तो यहाँ पर मनी को, यहाँ पर टाइम, इन दो चीजों को नाउन से नाउन को यहाँ पर वो जोड़ रहे हैं। I gave him time and money, ये पूरा पार्ट जो है यहाँ पर ये टाइम इसमें नाउन है और यहाँ पर मनी वाला पार्ट ये जो ये नाउन है, और बीच में एंड जो है ये क्या काम कर रहा है, ये जोड़ने का, ये कनेक्ट करने का काम कर रहा है। तो यहाँ पर नाउन से नाउन को जोड़ा जा रहा है। दूसरे में देखें I gave promptly and generously, तो यहाँ प्रॉम्प्टली और जनरसली ये दोनों क्या है, हमारे एडवर्ब हैं, और इन्हें कौन जोड़ रहा है, तो फिर से यहाँ पर एंड जोड़ रहा है। यहाँ पर देखें the white and blue car is there, अब यहाँ पर कंजंक्शन कौन सा है, हमारा एंड है, और वो किससे जोड़ रहा है, यहाँ पर बता रहा है व्हाइट का, यहाँ पर बता रहा है ब्लू का। फिर you will have to behave yourself और you will have to leave, या तो आप ढंग से बिहेव करिए या आपको यहाँ से जाना पड़ेगा। तो यहाँ पर और जो है वो इस वाले को सेंटेंस को या क्लॉज को इस वाले क्लॉज से कनेक्ट कर रहा है। फिर she is not only physician but also a classic violinist, तो यहाँ पर not only और बट ऑल्सो ये दोनों कंजंक्शन का काम कर रहे हैं। फिर यहाँ पर I will find you wherever you go, तो यहाँ पर वेर एवर ये जो है हमारा, ये सारे हमारे कंजंक्शन का काम कर रहे हैं। इस वाले एग्जाम्पल पहले में देखेंगे तो ये नाउन से नाउन को जोड़ रहे थे, यहाँ पर एडवर्ब से एडवर्ब को जोड़ रहे हैं, यहाँ पर एडजेक्टिव से एडजेक्टिव को जोड़ रहे हैं, यहाँ पर दो तरह के क्लॉज को जोड़ रहे हैं, यहाँ पर हम इस तरह के जो हमारा कंजंक्शन है ये भी हमारे दो क्लॉज को जोड़ रहे हैं, और यहाँ पर देखेंगे इस वाले पार्ट को इस वाले पार्ट से, ठीक है। तो फ्रेजेस बोलिए, क्लॉज बोलिए, अलग-अलग सेंटेंसेस बोलिए, या वर्ड्स बोलिए, या फिर ग्रुप ऑफ वर्ड्स बोलिए, इन सबको कंजंक्शंस क्या करते हैं, जोड़ने का काम करते हैं। अब जोड़ने से क्या होता है कि जो हमारे सिंपल सेंटेंसेस होते हैं उनमें हम और भी ज़्यादा सेंटेंसेस जोड़ जोड़ के हम एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस हम बना सकते हैं। तो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाने के या फिर compound सेंटेंस बनाने के काम हमारे आते हैं कंजंक्शंस। अब ये बेसिकली तीन टाइप के होते हैं, तो उन तीनों को हम एक एक करके हम समझेंगे। पहले आते हैं coordinating conjunctions. ये क्या करते हैं, ये लिंक करते हैं सिमिलर वर्ड्स और ग्रुप ऑफ वर्ड्स। तो यहाँ पर आ रहा है सिमिलर, ठीक है, एक ही तरह के वर्ड्स को या ग्रुप ऑफ वर्ड्स को जोड़ते हैं। एक ही तरह के, यहाँ से सिमिलर मतलब सेम नहीं होगा, ये सिमिलर है, एक जैसे, जैसे यहाँ पर था हमने देखा था नाउन से नाउन ये सेम हुआ, या फिर यहाँ पर एडवर्ब से एडवर्ब, या फिर यहाँ पर एडजेक्टिव से एडजेक्टिव, इस तरह से बाय नेचर जो चीज़ें सेम होती है उनको ये जोड़ने का काम करते हैं। अब इसके एग्जाम्पल देखें हमारे coordinating conjunctions के, तो हमारे होते हैं फॉर, एंड, एंड को भी हमने ऊपर देखा था, नॉर, बट, और को भी हमने ऊपर देखा, येट और सो। तो आप देखेंगे ये सात तरह के हमारे होते हैं coordinating conjunctions. फिर आते हैं हमारे correlative conjunctions. ये भी लिंक करने का काम करते हैं वर्ड्स और ग्रुप ऑफ वर्ड्स को, but they are also, they are always used in pairs. जैसे यहाँ पर हमने यूज किया था not only और बट ऑल्सो, तो not only but also जो है एक पेयर की तरह हमेशा सेंटेंस में आएंगे। सिर्फ not only या सिर्फ बट ऑल्सो हम यूज नहीं करते हैं, हम दोनों को हमेशा साथ में लेते हैं, एज अ पेयर वो काम करते हैं। जैसे बोथ और एंड, ये हमारा एक पेयर बनाते हैं। फिर ईदर और, ये हमारा एक पेयर बनाते हैं। नीदर नॉर, ये हमारा एक पेयर बनाते हैं। Not only but also, ये हमने ऊपर यूज किया था। फिर वेदर और और, इस तरह के हमारे होते हैं correlative conjunctions, जो कि सिमिलर वर्ड्स या ग्रुप ऑफ वर्ड्स को जोड़ने का काम तो करते हैं, लेकिन हमेशा एक पेयर में यूज होते हैं। बोथ और and, not only but also, neither nor, हमेशा एक पेयर में ऐड होंगे। जब भी इन कंजंक्शन को हम सेंटेंस में यूज करेंगे तो दोनों का हम इसमें यूज करेंगे, एज अ पेयर हम इसे यूज करेंगे। तीसरा टाइप हमारा होता है सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस का। सबऑर्डिनेट, सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शन जो होते हैं वो लिंक करते हैं इंडिपेंडेंट क्लॉज, एक होता है हमारा इंडिपेंडेंट क्लॉज और डिपेंडेंट क्लॉज को। ये क्लॉज क्या होता है ये भी हम थोड़ी देर में आगे देखेंगे। तो इंडिपेंडेंट क्लॉज होते हैं कंप्लीट सेंटेंस और डिपेंडेंट क्लॉज होते हैं एक छोटे से फ्रेगमेंट्स। क्लॉज क्या होते हैं ये भी हम आगे चल के देखेंगे। वैसे हम क्लॉज को पहले एक बार डिस्कस कर भी चुके हैं, अगर आपको याद हो तो आप यहाँ पे इस चीज को समझ जाएंगे कि इंडिपेंडेंट क्लॉज क्या है और डिपेंडेंट क्लॉज क्या है।
अब इन सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शन जो हैं ये किस तरह के दिखते हैं? आफ्टर, ऑल्दो, एज, ये जितने भी आपकी स्क्रीन कर, स्क्रीन पर यहाँ पर लिखे हुए हैं, इफ, अनलेस, वेर एवर को हमने ऊपर यूज़ किया था, since, until, whenever, so that, before, यहाँ पर ई होगा, ऐड कर लीजिएगा, इवन दो, है ना, इस तरह के जो भी वर्ड्स हैं ये हमारे यूज आते हैं सबऑर्डिनेटिंग कंजंक्शंस के। आगे हम इनके एग्जाम्पल्स देखेंगे। अब हम इन्हें एक एक करके देखना शुरू करेंगे। तो सबसे पहले हम अपनी कैटेगरी को देखेंगे coordinating conjunctions को। तो हमने ऊपर देखा सात तरह के ये होते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे ये हमने देखे थे सात तरह के coordinating conjunctions, फिर हमने देखे कोरिलेटिव, फिर सबऑर्डिनेटिंग। अब इन तीनों को हम एक एक करके नीचे डिस्कस कर रहे हैं। Coordinating conjunctions create compound structures. तो हमने ऊपर बात करी थी कि कंजंक्शंस कहाँ पर काम आते हैं, हमारे compound स्ट्रक्चर्स को बनाने के काम आते हैं। compound स्ट्रक्चर मतलब एक होते हैं हमारे एक एक स्टेटमेंट, और जब हम एक से ज़्यादा स्टेटमेंट्स या सेंटेंसेस या फ्रेजेस को जोड़ेंगे तो वो हमारे बनेंगे compound स्ट्रक्चर्स या compound sentences. They connect two or more grammatically equivalent units of language. ये इंपॉर्टेंट है, ग्रामेटिकली इक्विवेलेंट यूनिट्स। जैसे हमने ऊपर देखा था नाउन से नाउन को हमने कनेक्ट किया था, या फिर एडवर्ब से एडवर्ब को कनेक्ट किया था, या एडजेक्टिव से एडजेक्टिव को कन्वर्ट हमने कनेक्ट किया था, तो उन्हें ही हम कहते हैं ग्रामेटिकली इक्विवेलेंट यूनिट्स। हम नाउन को किसी वर्ब से नहीं कनेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, या नाउन या प्रोनाउन को हम किसी एडजेक्टिव से नहीं कनेक्ट कर रहे हैं, हम दोनों ग्रामेटिकली इक्विवेलेंट यूनिट से हम उन्हें कनेक्ट करते हैं हमेशा। अब किसे, वर्ड से वर्ड को, या फ्रेज से फ्रेज को, या फिर सेंटेंस को दूसरे सेंटेंस को, ये हम कनेक्ट करते हैं किससे, coordinating conjunction से। तो ग्रामेटिकली इक्विवेलेंट यूनिट ये आपको समझ में आना चाहिए। अब सेम एग्जाम्पल जो हमने ऊपर देखे थे यहाँ पर भी हमने लिखे हैं क्योंकि वो इसी के अंडर आते हैं। I gave him time and money, and हमारा conjunction है और किससे कनेक्ट कर रहा है, नाउन से नाउन को। फिर I gave promptly and generously, तो एंड फिर से हमारा conjunction है और किससे कनेक्ट कर रहा है ये, एडवर्ब से एडवर्ब को। फिर the white and blue car is there, and यहाँ पर हमारा conjunction है, किसे कनेक्ट कर रहा है, एडजेक्टिव से एडजेक्टिव को। यहाँ पर we saw Satish and told him the news, हमने सतीश को देखा और उसे न्यूज दी। ये वाला पार्ट, या इसे मैं दूसरे कलर से कर देता हूँ, पहले हम लिख लेते हैं हमारा conjunction कौन सा है, तो एंड, और किसे वो कनेक्ट कर रहा है, सॉ सतीश, और यहाँ पर told him the news. Predicate वाले पार्ट को प्रेडिकेट से वो कनेक्ट कर रहा है। प्रेडिकेट क्या होते हैं, वर्ब वाले पार्ट या वर्ब फ्रेजेस, उन्हें हम कहते हैं प्रेडिकेट या predicates.
तो सॉ सतीश, सतीश को देखा और उसे न्यूज़ दी। इन दो चीज़ों को, इन दो हमारी जो एक्टिविटीज़ हैं, वर्ब्स के जो फ्रेज हैं, उन्हें ये हमारा यहाँ पर एंड कनेक्ट कर रहा है। तो जो हमने लिखा था यहाँ पर ग्रामेटिकली इक्विवेलेंट यूनिट्स, इसका मतलब आपको यहाँ समझ में आ रहा होगा देख के, नाउन से नाउन ग्रामेटिकली इक्विवेलेंट है, एडवर्ब से एडवर्ब ग्रामेटिकली इक्विवेलेंट है, एडजेक्टिव से एडजेक्टिव और प्रेडिकेट से प्रेडिकेट, ये सारे हैं हमारे ग्रामेटिकली इक्विवेलेंट यूनिट्स। इसे मैं अंडरलाइन भी कर देता हूँ, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। ग्रामेटिकली इक्विवेलेंट यूनिट्स किसे कनेक्ट करते हैं? ग्रामेटिकली इक्विवेलेंट यूनिट्स। कुछ भी उल्टा सीधा उटपटांग हम नहीं कनेक्ट करना शुरू करते हैं, कुछ ना कुछ लॉजिक है कनेक्ट करने के पीछे भी। क्या लॉजिक है? ये वाला लॉजिक है, ठीक है। और एग्जाम्पल्स हमें दिए हैं, you and I have to clean up this mess. तो यू एंड आई, ये हमारा किस तरह का केस है? ये हमारा compound सब्जेक्ट्स है, है ना, एक से ज्यादा है। तो यहाँ पर आ रहा है हमारा और। यू एंड आई को क्या कनेक्ट कर रहा है यहाँ पर? और। फिर we hiked, swam and sailed until the dark. तो यहाँ पर आ रहा है एंड, ये हमारा कनेक्ट कर रहा है, जोड़ने का काम कर रहा है। अभी किसको जोड़ रहा है? यहाँ पर हाइक्ड है, यहाँ पर स्वैम है, यहाँ पर सेल्ड है, ये सब क्या है? वर्ब्स है, एक्टिविटीज है। तो ये compound वर्ब्स को यहाँ पर जोड़ रहा है। ऊपर थे compound सब्जेक्ट्स, यहाँ पर है compound वर्ब्स, मतलब एक से ज्यादा वर्ब्स। फिर यहाँ पर we can not find the dog in the house और इन द यार्ड. तो और हमें दिख रहा है साफ साफ, ये दो चीजों को जोड़ रहा है। अब किसे जोड़ रहा है? इन द हाउस और इन द यार्ड. दो प्रीपोजिशनल फ्रेजेस आ रहे हैं, उन्हें यहाँ पर जोड़ रहा है कि we can not the we can not find the dog in the house और इन द यार्ड. तो आप देखें compound सब्जेक्ट्स को जोड़ रहा है, वर्ब्स को जोड़ रहा है, प्रीपोजिशनल फ्रेजेस को जोड़ रहा है। तो इस तरह से ये कई सारी चीजों को आपस में कनेक्ट करता है। और ये वाले एग्जाम्पल्स हम ऊपर देख ही चुके हैं। अब नेक्स्ट हमें दिया गया है we can combine any of the structures into a single sentence using for example a compound subject, यहां पर हमने देखा, अ compound वर्ब यहां पर हमने देखा, और compound प्रेडिकेट, वो भी हमने ऊपर यहां पर देखा था, प्रेडिकेट से प्रेडिकेट। अब सिर्फ यहां पर हमने देखा था ये दोनों चीजों को कनेक्ट कर रहा था। अब इन सबका यूज करके भी हम एक कॉम्प्लेक्स सेंटेंस या compound सेंटेंस बना सकते हैं। कैसा दिखेगा? तो ये हमारा एग्जाम्पल है। इसमें हम अंडरलाइन करते जाएंगे हमारे conjunction को। Paridhi and Salma planned and prepared the meal and cleaned up afterwards. तो परिधि एंड सलमा, यहां पर हमने कनेक्ट किया दोनों को, ये दोनों क्या है हमारे compound subjects. Planned and prepared, again and, plan, planning और प्रिपरेशन को यहां पर कनेक्ट कर रहा है। The meal and cleaned up, यहां पर भी एंड है। तो यहां पर आप देखेंगे हमने कई तरह की चीजों को यहां पर कनेक्ट किया है, लेकिन कनेक्ट कैसे किया? हमेशा हम ध्यान रख रहे हैं कि हम ग्रामेटिकली इक्विवेलेंट यूनिट्स को ही कनेक्ट करें, ठीक है। तो ये हमने देखे थे इंडिविजुअल एग्जाम्पल्स और ये हमने देखा एक कॉम्प्लेक्स या एक compound स्ट्रक्चर का एग्जाम्पल।
अब हमने ऊपर बात करी थी इंडिपेंडेंट क्लॉज और डिपेंडेंट क्लॉज की, तो हम पहले देख लेते हैं कि क्लॉजेज होते क्या हैं और ये compound सेंटेंस में किस तरह से कन्वर्ट किए जाते हैं। A clause is a unit of language that contains one subject and one predicate. Predicate मतलब वर्ब ही होता है। तो एक ऐसा हमारा एक यूनिट है जिसमें एक सब्जेक्ट हो मिनिमम, एक ही सब्जेक्ट हो और एक प्रेडिकेट हो। तो clause is a unit of language that contains one subject and one predicate. ठीक है, तो ये सिंपल से हमारे एक सेंटेंस भी अपने आप में बन सकते हैं। जैसे हमने पहले एक एग्जांपल देखा था, अगर मैं इसे ब्लैक से लिखूं, बर्ड्स फ्लाई, फुल स्टॉप, है ना। तो बर्ड हमारा सब्जेक्ट, फ्लाई हमारा वर्ब या प्रेडिकेट, और ये हमारा एक कंप्लीट सेंटेंस भी है। तो बर्ड्स फ्लाई क्या हो गया, हमारा एक क्लॉज हुआ। तो इस तरह के इस तरह के फ्रेजेस या सेंटेंसेस जिनमें एक सब्जेक्ट हो और एक वर्ब हो, तो वो हमारे कहलाते हैं क्लॉज। अब उसमें आता है इंडिपेंडेंट क्लॉज और डिपेंडेंट क्लॉज। तो इंडिपेंडेंट क्लॉज वो होते हैं जो अपने आप में एक संपूर्ण मीनिंगफुल सेंटेंस देते हैं, एक कंप्लीट मीनिंगफुल सेंटेंस हमें देते हैं वो क्लॉज, तो वो कहलाते हैं इंडिपेंडेंट क्लॉज। और डिपेंडेंट क्लॉज जिनका मीनिंग फुल या कंप्लीट तभी निकलता है जब हम उन्हें किसी दूसरे इंडिपेंडेंट क्लॉज के साथ जोड़ें। तो इस तरह से हमारा बनता है डिपेंडेंट क्लॉज और एक हमारा होता है main independent clause. The seven, uh, the seven coordinating conjunctions can join two or more clauses to create a larger structure called a compound sentence. ये हुआ हमारा compound sentence. दो से ज्यादा क्लॉज को, इस तरह के जो हम क्लॉज बनाते हैं उन्हें हम जोड़ते हैं किसका यूज करके, conjunction का यूज करके, तो वो हमें क्या देते हैं, compound सेंटेंस देते हैं। To make a compound sentence, we select the conjunction that best communicates the relationship between the two clauses. क्या मतलब, आगे देखते हैं। अब हमारे पास दो सेंटेंस दिए हुए हैं, ये दोनों अलग सेंटेंसेस हैं। अगर मैं इन्हें नंबरिंग करूं तो इसे मैं कह सकता हूं नंबर वन, इसे मैं कह सकता हूं नंबर टू। तो दो हमारे सेंटेंसेस हैं, इन्हें मिला के हमें एक compound सेंटेंस बनाना है। अब हमें पता है जब भी हम दो सेंटेंसेस को कंबाइन करेंगे तो कंबाइन करने के लिए क्या यूज करेंगे, हम conjunction का यूज करेंगे। पहले हम सेंटेंस देखते हैं हमें क्या दिए गए हैं। You will have to behave yourself, ठीक है, आपको सही से बिहेव करना पड़ेगा। फिर you will have to leave, आपको यहाँ से जाना पड़ेगा। अब ये दो चीजें हमारे पास दो सेपरेट सेंटेंसेस है, अपने आप में कंप्लीट मीनिंग दे रहे हैं। अब इन दो सेंटेंसेस को हमें क्लब करना है, ज्वाइन करना है, ठीक है। तो क्या बना, you will have to behave yourself comma और you will have to leave. तो यहाँ पर और का हमने यहाँ पर यूज किया कि या तो आप अपने आप सही से बिहेव करिए या फिर आप यहाँ से, आपको यहाँ से जाना पड़ेगा। तो इन दो सेंटेंसेस को हमने यहाँ पर एक conjunction का यूज करके compound सेंटेंस में कन्वर्ट कर दिया। तो ये यूज आता है हमारा conjunction का।
सेकंड हमारा जो टाइप है वो है correlative conjunctions. जैसे हमने ऊपर देखे थे either or, both and, neither nor, not only but also, तो ये हमेशा क्या आते हैं, पेयर में आते हैं। जब भी हम इन कंजंक्शंस को यूज करेंगे सेंटेंस में तो हमेशा पेयर में यूज करेंगे। एग्जाम्पल देखें, ईदर फ्रेड और जॉर्ज, तो यहाँ पर आया हमारा ईदर, यहाँ पर आया हमारा और, ठीक है, दोनों हमने यूज किए। फिर neither Fred nor George cleaned up their mess, तो नीदर और नॉर ये वाला हमने यहाँ पर यूज किया। फिर both Fred and George are jerks, तो यहाँ पर बोथ, यहाँ पर एंड, ये भी हमने यहाँ पर यूज किया इस वाले केस में। Fred and George are not only jerks but also idiots, तो नॉट ओनली बट ऑल्सो, ठीक है, ये भी, ये हमने पहले भी एक बार ऊपर यूज किया था सेंटेंस में। फिर she is not only a physician but also, not only but also, ठीक है। तो इस तरह के हमारे होते हैं correlative conjunctions. Correlative conjunctions हमेशा पेयर में यूज होते हैं, कभी भी सिंगल हम इन्हें यूज नहीं करते हैं, हमेशा पेयर में यूज करते हैं। जैसे यहाँ पर either or, both and, neither nor, not only but also, इनको हमने यहाँ पर यूज करके देखा है। तीसरा और लास्ट हमारा जो टाइप है वो है subordinating conjunctions. These conjunctions are used to connect one clause to another to make a single longer sentence with two or more clauses. ये तो हम ऊपर भी देख चुके थे कि जब हम दो, दो या दो से ज़्यादा क्लॉजेस को हम कनेक्ट, जब जोड़ते हैं, मिलाते हैं, कनेक्ट करते हैं, तो हम कंजंक्शन का, कंजंक्शन का यूज़ करते हैं। अब ये सब, अब इस तो इसमें खास बात क्या है, तो खास बात है कि the new sentence has qualities that we don't find in the compound sentences created by coordinating conjunctions. मतलब जब हम सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शन यूज करके दो या उससे ज़्यादा क्लॉजेस को ऐड करते हैं तो वो जो नया सेंटेंस हम, हमारा बनता है, जैसे यहाँ पर हमने बनाया था, दो हमारे सेंटेंस थे, इन्हें जोड़कर हमने एक नया सेंटेंस बनाया था, लेकिन यहाँ पर हमने अपना क्या, पहला वाला जो हमारा coordinating conjunction था वो यूज़ किया था। लेकिन यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं कि हम दो क्लॉजेस को मिला तो रहे हैं, लेकिन यूज करेंगे सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शन का। अब वो जो नया वाला जो हमारा सेंटेंस, एक compound सेंटेंस बनेगा, उसके अंदर कुछ क्वालिटीज एक्स्ट्रा होंगी जो डिफरेंशिएट करेंगी सबॉर्डिनेटिंग को और इसके ऊपर वाले दो हमारे दूसरे तरह के कंजंक्शंस को। पहले हम देख लेते हैं कौन-कौन से वर्ड्स होते हैं जिन्हें हम यूज करते हैं, कर सकते हैं एज ए सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शन के। तो हमारा आता है आफ्टर, ऑल्दो, एज, यहाँ पर वंस, that, whenever, wherever, ये, ये सारे जितने भी यहाँ पर स्क्रीन में आपके लिखे हुए हैं ये सारे हमारे होते हैं सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शंस। अब हम इनके कुछ एग्जाम्पल्स यहाँ पर देखते हैं। He left because he wanted to leave, वो गया क्योंकि वो जाना चाहता था। तो यहाँ पर हम अंडरलाइन करेंगे because को, ये हमारा क्या हुआ, कंजंक्शन है। कैसा कंजंक्शन है, तो सबॉर्डिनेटिंग कंजंक्शन है, ठीक है।
दूसरा, दूसरा sentence, I will go when I am ready, मैं जाऊंगा जब मैं तैयार रहूंगा, होऊंगा। आई विल गो व्हेन, तो व्हेन को हम यहाँ पर अंडरलाइन कर देते हैं। फिर we will let you know if she calls, we will let you know if she calls, तो इफ। फिर I will find you wherever you go, ये हमने ऊपर भी सेंटेंस देखा था। तो ये जो हमने चार एग्जाम्पल यहाँ पर लिखे हैं, यहाँ पर because, when, I, wherever, ये जो है ये हमारे सबऑर्डिनेटिंग conjunction है। तो अब सिंपली ये तो जोड़ रहे हैं, तो अलग से सबऑर्डिनेटिंग बनाने का क्या फायदा, अब हम देखते हैं। Subordinating clauses are always adverbial, मतलब they typically modify the verb, so they can often be moved around the sentence. Often be moved around the sentence, ये हमारा जो चीज़ है ये डिफ्रेंशिएट करती है ऊपर वाले हमारे conjunction के टाइप से। अब यहाँ पर अगर हम देखें moved around, around the sentence का यहाँ पर क्या मीनिंग है। मूव्ड अराउंड का मतलब अब ऊपर वाले जो हमने सेंटेंस देखे थे इन्हीं को हम मॉडिफाई करके नीचे लिख रहे हैं। ऊपर हमने देखा था he left because he wanted to leave, अब नीचे हम लिख रहे हैं because he wanted to leave he left. तो आप देखें बिकॉज यहाँ आगे आ गया। फिर ऊपर हमने देखा था I will go when I am ready, यहाँ पर लिख दिया when I am ready I will go. फिर यहाँ पर था we will let you know if she calls, यहाँ पर हमने लिख दिया if she calls we will let you know. फिर यहाँ पर I will find you wherever you go, यहाँ पर हमने लिखा wherever you go I will find you. तो आप देखेंगे यहाँ पर अगर हम बात कर रहे हैं, ग्रीन से अगर मैं अंडरलाइन करूँ, ये वाला पार्ट, फिर ये वाला पार्ट, फिर ये पार्ट, ये वाला पार्ट, मतलब बेसिकली ये दो क्लॉज हैं, है ना, ये हमारे दो क्लॉज हैं जिन्हें हमारा ये conjunction जोड़ रहा है। अब सबऑर्डिनेटिंग conjunction की क्या खासियत होती है कि यहाँ पर कई सारे जो, अ, सबऑर्डिनेट conjunction होते हैं वो जिस हमारे, अ, जो हमारा पहला होता है इंडिपेंडेंट क्लॉज, दूसरा होता है डिपेंडेंट क्लॉज। तो जो डिपेंडेंट क्लॉज होता है उसे हम आगे भी करके लिख सकते हैं। किस केस में? कुछ ही केसेस में, लेकिन subordinating conjunction के केस में। तो subordinating conjunction कई सारे होते हैं, सब में ये चीज़ पॉसिबल नहीं है, कुछ में ये पॉसिबल है। उन, उन बहुत सारे कुछ में से भी मैं आपको सिर्फ चार यहाँ पर एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ठीक है। तो इस तरह का ये हमारा खासियत होती है कि जो सबॉर्डिनेट क्लॉज होते हैं उसके लिए जो हम जो conjunction यूज करते हैं उन्हें हम आगे भी लगा सकते हैं। मतलब बेसिकली जो हमारा जो, अ, डिपेंडेंट क्लॉज था उसे हमने अपने मेन क्लॉज के आगे लगाया। तो ये वाला जो स्ट्रक्चर है वो भी सही है और लिखने का ये वाला स्ट्रक्चर है वो भी सही है। तो यहाँ से आपको समझ में आया होगा कि सबॉर्डिनेट, जो subordinating conjunction या सबॉर्डिनेट क्लॉज यहाँ पर है वो क्यों खास होता है। अब हमारा जो लास्ट टॉपिक है वो है conjunction या preposition. मतलब हमें बेसिकली अब ये पता लगाना है कि कोई भी वर्ड जब हमारा सेंटेंस में यूज हो रहा है तो वो एज अ conjunction काम कर रहा है या फिर वो एज अ preposition काम कर रहा है, और इस-, इसे हम कैसे पता लगाएंगे।
तो दो रूल हमारे सामने यहाँ पर है। पहला, if the word is followed by a clause it is a conjunction. ठीक है, कोई भी अगर इफ द वर्ड, जिस वर्ड की हम बात कर रहे हैं, ठीक है, अगर उसके बाद एक कोई क्लॉज आता है तो वो हमारा होगा conjunction. और if the word is followed by a noun phrase और a pronoun it is a preposition. ये तो हमने preposition की क्लास में भी देखा था कि जब भी प्रोनाउन, अ, preposition यूज होता है तो उसके बाद कुछ ना कुछ नाउन या नाउन का फ्रेज या फिर प्रोनाउन आता है। लेकिन conjunction में क्या होता है कि जब हम वो वर्ड यूज करेंगे तो उसके बाद कुछ ना एक क्लॉज आएगा। तो ये होता है डिफ्रेंशिएट करने का तरीका किसमें, conjunction में और preposition में। अब इस चीज को हम कुछ एग्जाम्पल से देखते हैं। No one can go but her. तो सबसे पहले हम अंडरलाइन करेंगे यहाँ पर जिस वर्ड की हम बात करना चाहते हैं, तो उसे हम ब्लू ले लेते हैं। यहाँ पर हम बात करेंगे बट की। फिर यहाँ he left but he came back, he left but he came back, ठीक है। फिर I bought the gift for this child, for, यहाँ पर he left for it was late, यहाँ पर भी फॉर। फिर यहाँ पर come back before sunset, before, come back before Jim returns, यहाँ पर भी बिफोर। और यहाँ पर don't come back until 9, he does not, uh, he does that until he falls down, ठीक है। तो ये सारे हमने यहाँ पर ब्लू लाइन में दो वर्ड्स को अ, अंडरलाइन किया है। एक हम इसे कंपेयर करेंगे फर्स्ट वाले हमारे सेंटेंस को यहाँ के फर्स्ट वाले सेंटेंस से। अब यहाँ पर हम देखेंगे no one can go but her, but के बाद क्या आ रहा है हम ये देखना चाहते हैं, तो हर आ रहा है। हर मतलब हमारा होता है प्रोनाउन। तो ये वाला यहाँ पर जो बट है ये किसकी तरह काम कर रहा है, ये preposition की तरह काम कर रहा है। और यहाँ पर हम देखें he left but he came back, he left but he came back, यहाँ पर बट के बाद क्या आ रहा है, एक क्लॉज आ रहा है पूरा का पूरा। तो ये हमारा क्या बनेगा, conjunction की तरह काम करेगा। कौन, बट। अब इस वाले एग्जांपल में I bought the gift for this child, for के बाद क्या आ रहा है, चाइल्ड, मतलब ये कुछ ना कुछ हमारा नाउन है। फिर यहां पर क्या आ रहा है, he left for it was late, यहां पर क्या आ रहा है, एक हमारा क्लॉज आ रहा है। तो अगेन ये वाला हमारा क्या होगा, preposition, और ये वाला ये वाला हमारा होगा conjunction. फिर come back before sunset, before के बाद क्या आ रहा है, सनसेट, तो ये ये वो हमारा preposition. Come back before Jim returns, तो जिम रिटर्न्स हमारा एक क्लॉज हुआ, तो बिफोर हमारा conjunction की तरह काम कर रहा है यहाँ पर। फिर do not come back until nine, do not come back until nine, ये हमारा किस तरह काम कर रहा है यहाँ पर, preposition की तरह। यहां पर देखें तो he does not, he does that until he falls down, until के बाद हमारा क्या आ रहा है, एक पूरा पूरा क्लॉज आ रहा है, तो यह यहाँ पर एक conjunction की तरह काम कर रहा है। तो इस तरह से हम डिफ्रेंशिएट करते हैं कि कोई वर्ड जो हमने यहाँ पर मार्क किया है वो conjunction की तरह काम कर रहा है या फिर वो preposition की तरह काम कर रहा है, ठीक है। तो ये वाला हम रूल फॉलो करेंगे।
जो हमने एक और दो यहाँ पर लिखे हैं, तो preposition हमने पिछली क्लास में भी देखा था कि जो हमारा वर्ड होगा, जो हमारा preposition होगा, उसके बाद नाउन फ्रेज, नाउन या प्रोनाउन आएगा। और आज हमने देखा कि जब भी उस वर्ड के बाद एक पूरा का पूरा क्लॉज आए तो वो हमारा बनाएगा conjunction. तो ये तरीका है डिफ्रेंशिएट करने का conjunction और preposition के। तो ये थी हमारा, ये, ये था हमारा आज का लास्ट टॉपिक, और इस सेशन को हम यहीं पर खत्म करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।